जिलास्पतान में बनकर तयार हो चुकी है BSL-2-R-PPCR Lab का शनिवार सुबह 10 बजे मुख्यमंत्री योगी अधित्यनाथ में आउनलाइन शुभारम किया कोरोना मामारी पर अंकुछ लगाने है तुछ सरकार गंबीर है संकर्मण की शुरुबात के बाद जिले के संक्रिमेतों के सेंपल जाच के लिए के जी एम्यू लखना उजाते थे शाशन से जिले में BSL-2-R-PPCR Lab की स्थापना के लिए प्रिस्ताव मांगा गया था स्वास्ते विभाग ने जिला स्पताल परिसर में जमीन चेनित कर प्रिस्ताव भेजा था जिससे सुरकरती देख वे शाशन से Lab निर्मान कराने पर महर लगा दी गई थी इसके बाद से ही Lab निर्मान की शुरुबात की गई थी हाले में इस Lab का शुभारम करने कुछ CM योगी अधित्यनाथ के आनी की चर्चा भी हुई थी लेकिन बाद में वे टल गया अब Lab में सभी मशीन इंस्टॉल हो चुकी है जिले के COVID-19 संधितों के नमूनों की जाश अब मुरदबाद में ही संबभ हो सकेगी अब तक जाश के बाद सेंपल को लखनो भेजा जाता था अब एक दिन में लगबख सो नमूनों की जाश हो सकेगी लेब के इंचार डॉक्टर नील मणी ने बताया कि 6 लोगों को इसके निये ट्रेनिंग दी गई है लेब के नोडल अधिकारी डॉक्टर नील मणी ने जानकारी दी कि लेब को 6 सेक्शन में विभाजित किया गया है इसमें नमूनों की रिपोर्टिंग, स्टरलाइजेशन, सेक्शन, रियल टाइम, PCR सेक्शन, सेंपल कलेक्शन वा RNA लिस्कस्टन आदिल शामिल है मैं डॉक्टर नील मनी, यहाँ पे माइकर बैयोलोजिस्ट की हैसियत से पोस्टेड हूँ और मैं यहाँ पे जो BSL2 लैब बनाए है, उसमें कोवीट जांच का संचालन करूँगा मैं और मेरी टीम यहाँ जांच का जो है, वो करेगी अभी तक यहाँ से जितने भी सैंबल थे, वो सारे लखनव जा रहे थे पर अगले कुछ दिनों में जब सारी वेवस्था यहाँ पे तुस्ट दुरूरत हो जाएगी तो हम सारे जांच यहीं पे करना सुरू कर देंगे उससे मरीजों को जो है, सेम डे में मिलने सुरूर देखिए, अभी जो हमारे पास मसीन है, वो धाई घंटे में 96 टेस्ट करके दे सकती है ठीके? उसी के हिसाब से हमारे पास जितना स्टाफ बढ़ेगा, उस हिसाब से हम आगे अपने टेस्ट बढ़ाएके जो जो जांच करंगे, जो जैसे, अभी कलेक्ट हो रहा है, CMO टीम के द्वाड़ा या जिला अस्पटाल द्वारा वैसे कलेक्ट होके हमारे पास सेंपल आएंगे और फिर हम यहाँ पर जांच करके उसके रिपोर्ट देंगे, CMO के जो भी जाँ छोड़ी है वो सीवर टीम के द्वारा हो रही है वो प्रोटोकल सरकार का बना हुआ है उसी के तरीके से साड़ी जाचे की जा रही है आज माने मुख्यमंत्री जी ने यहां पर मुरादाबाद के लिए बायो सेफटी लैब का उधगाटन ऑनलाइन किया है हमारी बायो सेफटी लैब अब यहां पर स्टार्ट हो जाएगी हम लोग अभी तक जो भी संदिक्द कोरोना पेशेंट्स के जो सैंपल होते थे वो हम ल चीज से तीस टेस्ट पर डे हो जाते थे अब यहां पर बायो सेफटी लैब जिस पर लगबग इस पर दो करोन का व्याय आया है और यह यहां पर प्रदेश शरकार की ओर से दी गई है मंडल अस्तरिय चिकित साले को तो मुझे उम्मीद है कि अब जो हम लोग सेंपल लखन जिए नहीं यह बिल्कुल टीम इसकी अलग होगी और अलग से डेडिकेटे टीम लग गई है और वो लोग इसको अब अलग से संचालित परेंगे